जब जब शनी की बुरी दशा की बात होती है तब तब लोग दर से कापने लगते हैं अपनी कुंडली में शनी को ठीक स्थान पर लाने के लिए लोग न जाने कितनी पूजा कितनी अर्चना करते हैं शनी का प्रभाव सीधा लोगों के कारिक शित्र पर पड़ता है अपने गुस्से के लिए तो जाने ही जाते हैं वहीं ये न्याय प्रिये भी होते हैं लोगों को उनके कर्मों के अनुसार शनी देव फल प्रदान करते हैं वहीं आप सभी के लिए अब एक अच्छी खबर आ रही है और खबर ये है कि शनी देव ने अपनी दशा बदल ली है एक अगस्त के बाद से शनी होने वाले हैं पाँच राशियों पर महरबान सबसे पहले बात करते हैं मेश की मेश राशी वालों के लिए भी बेहद अच्छी खबर है इस सावन मेश राशी के लिए भी शनी, सुक और स्मृद्धी लेकर आएगा जी हाँ मेश राशी वालों के जो कारे लंबे समय से रुके पड़े थे वो अब सफलता पूरवक पूरे होंगे लेकिन यहाँ मेश राशी के लोगों को अपने करोध पत नियंतरन रखना होगा अगर आपने गुसा दिखाया तो आपके बनते काम बिगड सकते हैं आपको आपके परिवार से पूरा-पूरा सहयोग मिलेगा और शनी देव की आप पर क्रिपा बनी रहेगी आपके जीवन में पैसो की भी कोई कमी नहीं होगी आपकी आर्तिक स्तिती पहले से मजबूत होगी और इस दोरान आप कोई यात्रा भी कर सकते हैं तो एक अगस्त से आपका अच्छा समय शुरू हो गया है बात करते हैं दूसरी राशी की दूसरी राशी जिस पर महरबान है करम फलदाता शनी वो है सिंग सिंग राशी जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे कि इस राशी के लोग बेहद क्रोध वाले होते हैं वही इन लोगों को अबकरोद करने की कोई आवशकता नहीं है क्योंकि शनी की कृपा से अब इन लोगों के जीवन से बुरी शक्तियां और दुश्मनों का नाश होने वाला है जीवन साथी का पूरा पूरा सहीयोग मिलेगा इसके साथ साथ आपको आपके मित्र भी दुख की घड़ी में साथ खड़े नजर आएंगे परिवार भी आपके साथ कंधे से कंधा मिला कर चलेगा और शनी की आप पर विशेश कृपा होगी आपके जीवन में बहुत से परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे वहीं अगर आप विध्यारती हैं तो आपका बहुत अच्छा समय आने वाला है तीसरी राशी है कन्या राशी कन्या राशी वाले अगर निर्धन और असहाय व्यक्तियों की सहायता करेंगे तो इससे उन पर शनी देव की दोगुनी कृपा बढ़सेगी और उन्हें शनी बेहत अच्छा फल देंगे समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा लेकिन आपको एक बात का खयाल रखना है कि आप किसी के उपर भी आख बंद करके भरोसा ना करें क्योंकि आपके साथ विश्वास खात हो सकता है इसके बाद चौती राशी जिस पर शनी महरबान है वो है व्रिश्चिक राशी व्रिश्चिक राशी वालों के लिए भी शनी महराज आने वाला समय बहतर लेकर आने वाले हैं जी हाँ व्रिष्चिक राशी के लोगों के बहतर जीवन की शिरुवात हो गई है आपको सफलता प्राप्त होने की पूरी पूरी संभावना है इसलिए जितना महनत कर सकें उतनी महनत कीजिए आने वाले समय में आप तेजी से प्रग्दी करेंगे पांचवी राशी है राशी वालों पर भी शनी की विशेश क्रिपा है कुम्ब राशी वाले दफ्तर में जो भी कारे करेंगे उससे उनके उच्छ अधिकारी बेहत प्रसंद होंगे सहकर्मियों का भी पूरा सही योग मिलेगा मित्रों का परिवार का सही योग मिलेगा लेकिन आपको यहां खयाल इस बात का रखना है कि अगर आप वाहन चलाते हैं तो उस समय आप सावधान रहे आगे तो शनी आप पर महर्बान है ही आपकी सभी मनुकामनाय पूर्ण होन कथा सागर डेस्क रिपोर्ट हर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें